नमस्कार विद्यार्थियों और प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल history Hub में। आज हम medieval history के UPSC में पूछे गए प्रश्नों को देखेंगे कि medieval history से किस तरह के प्रश्न आए हैं और इनसे हम क्या-क्या सीख सकते हैं। मैं इसकी पूरी व्याख्या करता चलूंगा जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न है, मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित शासकों में से किसने पुर्तगालियों को भटकल में एक किला बनाने की अनुमति दी थी? कृष्णदेव राय, नरसिंह सालुव, मोहम्मद शाह तृतीय या यूसुफ आदिल शाह? तो दोस्तों ये शासक है कृष्णदेव राय, जिसका टाइम पीरियड है 1509 से लेके 1529 और ये तुलुव वंश का सबसे प्रतापी शासक है और इनफैक्ट विजयनगर साम्राज्य की अगर बात करें तो उसका भी सबसे पावरफुल किंग है कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय ने कुछ टाइटल्स लिए थे जिसको हम बोलते हैं कि उसने कुछ उपाधियां धारण की थी। सबसे पहली उपाधि उसकी हम देखते हैं आंध्र भोज। आंध्र भोज उपाधि धारण करता है। दूसरी उपाधि एक और धारण करता है ये तेलुगु भोज। तेलुगु भोज और आंध्र भोज, ये दो उपाधियां बहुत महत्वपूर्ण हैं। इसके अलावा एक आंध्र पितामह उपाधि है और एक अभिनव भोज विष्णुचित्त, सबसे एक और इंपॉर्टेंट उपाधि है, आप नोट डाउन कर सकते हैं, विष्णुचित्त। विष्णुचित्त नाम की उपाधि धारण करता है। दूसरा कृष्णदेव राय के बारे में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण जो बात है वो है इसका साहित्य, इसका जो लिटरेचर है। कृष्णदेव राय ने सबसे पहले तो इसकी एक बुक है जिसका नाम है अमुक्त माल्यदा। इसका नाम आपने सुना ही होगा, अमुक्त माल्यदा है और ये तेलुगु भाषा में लिखी है। कई बार आपसे प्रश्न पूछते हैं कौन सी भाषा में लिखी है और इसका जो सब्जेक्ट है, इसका जो विषय है वो क्या है, वो है स्टेट क्राफ्ट, स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि राज्य का प्रशासन किस तरह से चलाना चाहिए उसके ऊपर ये पुस्तक लिखी है अमुक्त माल्यदा, जो कि है तेलुगु में। इसके अलावा इसने दो और अच्छे साहित्य की रचना की है जिसका नाम है जामवंती कल्याणम और उषा परिणय। जामवती कल्याणम, उषा परिणय, ये दोनों किताब लिखी गई हैं संस्कृत भाषा में। तो प्रश्न आपसे किया जाएगा कौन सी भाषा हो सकता है, मैच द फॉलोइंग में पूछ ले, अमुक्त माल्यदा, जामवती कल्याणम और उषा परिणय। इसके अलावा इसकी जो कोर्ट है, जो इसकी कोर्ट थी उसमें अष्ट दिग्गज थे। ये अष्ट दिग्गज के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। अष्ट दिग्गज, अष्ट दिग्गज कौन है? अष्ट दिग्गज जो है वो आठ पोएट्स हैं और उनमें सबसे ज्यादा नाम हम सुनते हैं अल्लासनी पेदना का। अल्लासनी पेदना, अल्लासी अल्लासनी पेदना का नाम हम सबसे ज्यादा सुनते हैं। इसके अलावा इसके समय में बहुत सारे मंदिरों का निर्माण हुआ है, बहुत सारे मंदिरों की मरम्मत होती है, जिसमें हजारा राम टेम्पल है, विट्ठल स्वामी टेम्पल है, चिदम्बरम टेम्पल है। और इसने एक नगर बसाया था जिसका नाम था नागलपुर और होसपेट। होसपेट और नागलपुर, जैसे कि आपको पता होगा कि जो कर्नाटक क्षेत्र है उसके हम्पी का जो एरिया है उसके आसपास के एरिया को ही होस्कोइट बोलते हैं। तो ये कृष्णदेव राय के ऊपर तो खैर अगर शुरू करें तो पूरा का पूरा दिन निकल सकता है, बहुत लंबा लेक्चर हो सकता है, लेकिन इतनी सारी चीजें जो हैं बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। ये पूछी जा सकती है एग्जाम में, इसकी साहित्य पूछे जा सकते हैं, इसके दरबार से जुड़े हुए जो कवि थे अल्लाहनी पेदना, उनके विषय में क्वेश्चन किए जा सकते हैं, इसने कौन कौन सी उपाधियां धारण की वो क्वेश्चन किए जा सकते हैं। इसके जो वॉर्स हैं, बहुत सारे वॉर्स इसने जीते हैं, बहुत सारी बैटल्स जीती हैं, जैसे जो बहमनी किंगडम था, बहमनी किंगडम के मोहम्मद शाह को इसने हराया, यूसुफ आदिल शाह जो इसमें नाम भी दिए हुए हैं, यूसुफ आदिल शाह उस जो वो जो लड़ाई होती है उसमें यूसुफ आदिल शाह की मृत्यु हो जाती है। इसके अलावा जो गजपति शासक हैं, गजपति शासक यानी कि जो उड़ीसा का जो क्षेत्र है वहां पे प्रताप रुद्रदेव शासन कर रहा था, उसको विजयनगर साम्राज्य के कृष्णदेव राय ने हराया और उस प्रताप रुद्रदेव ने अपनी बेटी का विवाह इससे कर दिया था और फिर बाद में दोनों में संधि हो जाती है। तो ये इसका जो समीकरण है बाकी आसपास के जो राज्य थे उनके साथ बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, कृष्णदेव राय के समय में पुर्तगाली का आगमन हो चुका होता है, क्योंकि भारत में जैसे आपको पता है चौदह सौ अट्ठानवे में पुर्तगाली आ जाते हैं और कृष्णदेव राय का शासन तो पंद्रह नौ सौ नौ से शुरू हो रहा है, जिस समय अल्बुकर्क है यहाँ पे पुर्तगालियों में। तो पुर्तगालियों से भी मित्रता बनाने की कोशिश करता है, क्योंकि जो मध्यकाल का जितना भी इतिहास है, जितना भी वॉर है, वो सारा का सारा घोड़ों के अच्छे क्वालिटी के घोड़ों के ऊपर निर्भर करता था और अच्छे नस्ल के घोड़ों की जो आयात है वो करनी पड़ती थी, क्योंकि भारत में घोड़े अच्छी नस्ल के नहीं होते थे। तो उस समय जो जितना भी बिजनेस था, जो सी ट्रेड था, वो सारा का सारा पुर्तगाली कंट्रोल कर रहे थे, इसलिए पुर्तगालियों से अच्छा रिलेशन बना के रखना मजबूरी थी। अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन के ऊपर। निम्नलिखित राजवंशों पर विचार करें, होयसल, गढ़वाल, काकतीय, यादव। उपरोक्त राजवंशों में से कितने आठवीं शताब्दी के प्रारंभ में अपना राज्य स्थापित किया? तो आठवीं शताब्दी का प्रारंभ पूछ रहा है, इसका मतलब क्या हुआ? आठवीं शताब्दी, पहले तो आपको क्लियर होना चाहिए, आठवीं शताब्दी का मतलब होता है 700 से लेके 800 एडी, जिसमें ये 800 जो है ना ये इंक्लूड नहीं होगा। इसका मतलब 700 से लेके 799 एडी, इसके बीच में किसने अपना राज्य स्थापित किया? तो होयसल का जो राज्य स्थापित होता है ये होता है आपका 10वीं से 14वीं शताब्दी। गहड़वाल आते हैं 11वीं से 13वीं शताब्दी, जिसमें जयचंद, गहड़वाल में आपको नाम सुना होगा जयचंद का। जयचंद जो है वही संज्ञोता और पृथ्वीराज चौहान वाला जयचंद है, ये गढ़वाल शासक था। और चंदावर में जाके फिर मोहम्मद गौरी के हाथों हार के वंश का सर्वनाश हो जाता है यहाँ पे। तो ये ग्यारह से तेरह तेरहवीं शताब्दी है। काकतीय का भी जो टाइम पीरियड है वो भी ऐसे ही है, दसवीं से लेके चौदहवीं शताब्दी बोल सकते हैं आप, क्योंकि इसका जो काकतीय वंश है इसका विलय होता है जो प्रताप रुद्रदेव इसका आखिरी शासक है। और जो मोहम्मद बिन तुगलक जब वहां पे जाके अटैक करता है during the period of Ghiyasuddin Tughlaq, तो वहां पे इसको काकतीय वंश को समाप्त करता है। यादव वंश जो है ये देवगिरी पे शासक कर रहा था, देवगिरी। और ये देवगिरी कहाँ है अभी मैं आपको अगली स्लाइड में मैप पे दिखा दूंगा सारे के सारे स्टेट्स कहाँ कहाँ हैं। तो ये जो देवगिरी है ये भी अलाउद्दीन खिलजी जब इस पे आक्रमण करता है, रामचंद्र देव शासक होते हैं, फिर वो एनुअल ट्रिब्यूट देना स्वीकार कर लेते हैं। उसके बाद जब वो अलाउद्दीन खिलजी चला जाता है वापस, उसके बाद फिर से वो अपने आप को स्वतंत्र घोषित करते हैं। आखिरी में जाके फिर जो अलाउद्दीन खिलजी के बाद जो नेक्स्ट रूलर आता है वो देवगिरी का विलय कर लेता है दिल्ली सल्तनत में। तो इस तरह से सारे के सारे जितने भी स्टेट थे ये सारे के सारे अर्ली मिडिवल स्टेट हैं। और हमसे जबकि क्वेश्चन पूछ रहा है 700 से लेकर 799 एडी के बीच में, तो इनमें से किसी का भी जो फाउंडेशन है वो इस टाइम ड्यूरेशन में नहीं होता। तो हमारा आंसर होना चाहिए आंसर नंबर डी। अब हम देख लेते हैं मैप के ऊपर कि ये स्टेट कहाँ कहाँ है। ये है काकतीया, जो पिंक कलर से आपको दिख रहा है काकतीया स्टेट। यहीं पे राजमुंद्री था जहां से हमको एक अभिलेख मिलता है मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में, जो बताता है जिसको, जिस अभिलेख में उसको दुनिया का खान कहा गया है। इसके बगल में ही ये येलो रंग से आपको दिख रहा है महाराष्ट्र का जो एरिया है, आधुनिक महाराष्ट्र अगर देखें तो ये काका, ये यादव वंश था। और उसी के नीचे ये लाइट पिंक कलर में होयसल वंश दिख रहा है आपको। उसके बाद चोल और पांड्य हैं उसके नीचे। तो होयसल वंश का आखिरी शासक कौन था? होयसल का वंश का आखिरी शासक था बल्लाल थर्ड। ये इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन में पूछ लेते हैं कि किस वंश का आखिरी शासक। काकतीया वंश का जैसे मैंने आपको बता दिया प्रताप रुद्रदेव है, यादव वंश में रामचंद्र देव है और उसके बाद उसका बेटा है। हालांकि इन दोनों के डेथ के बाद इनका जो दामाद होता है वो यादव वंश में कुछ देर तक शासन करता है under the sovereignty of Alauddin Khilji and Malik Kafur. चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर। विजयनगर साम्राज्य के निम्नलिखित शासकों में से किसने तुंगभद्रा नदी पर एक बड़ा बांध और नदी से राजधानी शहर तक कई किलोमीटर लंबी नहर सह जल सेतु का निर्माण कराया था? देवराय प्रथम, मल्लिकार्जुन, वीर विजया या विरूपाक्ष। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं कि जो विजयनगर साम्राज्य के जितने भी राजा थे वो विरूपाक्ष उनकी एक डाइटी हुआ करते थे, मतलब गॉडेस हैं, सॉरी गॉड हैं विरूपाक्ष, इनको ये पूछते थे। और विरूपाक्ष जो गॉड हैं ये फॉर्म ऑफ शिव हैं, शिव का ही रूप है विरूपाक्ष, जिनकी जिनका विवाह माना गया है देवी पंपा से। और ये देवी पंपा के नाम पे ही वहां पे पंपी पड़ता है और फिर सिटी का नाम हम्पी हो जाता है आगे चल के। और ये देवी पंपा जो है ये पार्वती का स्वरूप मानी गई है। अगर आप हम्पी जाएंगे और वहां पे देखेंगे कि जितने भी मंदिर हैं उसमें से जो एक विरूपाक्ष मंदिर है, वहां की जो वॉल्स और जो रूफ्स हैं उसके ऊपर इस विवाह का पूरा का पूरा म्यूरल पेंटिंग्स बनी हुई है। तो आपसे क्वेश्चन भी कर सकता है कि म्यूरल पेंटिंग्स हमको कहाँ मिलती हैं। विरूपाक्ष मंदिर में म्यूरल पेंटिंग्स मिलती हैं। हालांकि दोस्तों इसका आंसर है देवराय प्रथम। और देवराय प्रथम जो है ये संगम वंश का शासक है और इसका जो टाइम पीरियड है वो है 1400 से 1422 देवराय प्रथम का टाइम पीरियड है। और देवराय प्रथम के साथ सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो ये है कि इसका युद्ध होता है बहमनी शासक फिरोज शाह से, और बहमनी शासक फिरोज शाह इसको हरा देता है, जिसके बाद देवराय प्रथम जो है उसको अपनी पुत्री का विवाह उसके साथ कर देता है। किसके साथ? फिरोज शाह के साथ। तो फिरोज शाह नाम इंपॉर्टेंट है। कंटेम्प्रेरी राजा भी पूछ लेंगे आपसे कई बार, बहमनी शासक कौन था कंटेम्प्रेरी, मतलब समकालीन बहमनी शासक कौन था, तो फिरोज शाह था देवराय प्रथम का, जिसके साथ ये अपनी बेटी का विवाह करता है और दहेज में देता है बांकापुर। बांकापुर का जो क्षेत्र है साउथ इंडिया में ही पड़ता है, ये दहेज में दे दिया जाता है। तो इसके साथ ये जुड़ी हुई एक इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरा, निकोलो कोंती, निकोलो कोंती नाम का एक इटालियन ट्रैवलर जो है वो इस समय ही ट्रैवल करता है। विजयनगर साम्राज्य के बारे में बहुत ज्यादा इसने अपने व्याख्यान दिए हैं निकोलो कोंटी ने। और निकोलो कोंटी के साथ साथ एक और नाम इंपॉर्टेंट आता है यहाँ पे, श्रीनाथ। जो श्रीनाथ था, श्रीनाथ ये इसी की सभा में थे श्रीनाथ। और श्रीनाथ ने, आप बताइए मुझे कौन सी रचना की है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और जो श्रीनाथ थे इनको देवराय प्रथम का आश्रय मिला हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। मध्यकालीन गुजरात के निम्नलिखित शासकों में से किसने दीव को पुर्तगालियों के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था? अहमद शाह, महमूद बेगड़ा, बहादुर शाह और मोहम्मद शाह। तो दोस्तों इसका आंसर है बहादुर शाह। और बहादुर शाह अगर आप पढ़ा हो मध्यकालीन इतिहास तो हुमायूं का समकालीन था। और आखिरी में पुर्तगाली इसको धोखे से ले जाके एक बोट के ऊपर इसको लेके जाते हैं और बीच समंदर में इसको धक्का दे देते हैं, जिससे इसकी मृत्यु हो जाती है बहादुर शाह की। तो बहादुर शाह के विषय में इंपॉर्टेंट यह है कि पुर्तगालियों के साथ इसका जो समीकरण है वो किस तरह से बनता है। ये पुर्तगालियों से मदद चाहता है अगेंस्ट मुगल, अगेंस्ट हुमायूं, पुर्तगालियों से मदद चाहता है और आखिरी में वही पुर्तगाली इसको, इसकी मौत का कारण बन जाते हैं। और हो सकता है आपसे इस प्रश्न में जितने सुल्तान दिए हैं ये सारे के सारे गुजरात के हैं, अहमद शाह, महमूद बेगड़ा, मोहम्मद शाह, बहादुर शाह, हो सकता है आपसे इनकी क्रोनोलॉजी पूछ ले। नेक्स्ट, मध्यकालीन भारत में फनम शब्द का तात्पर्य क्या था? वस्त्र, सिक्के, आभूषण या हथियार। तो दोस्तों ये फनम जो है ये है सिक्के, कॉइन्स हैं। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये कौन से साम्राज्य के कॉइन्स हैं और ये किस धातु के बने हैं, गोल्ड, सिल्वर और कॉपर, यानी कि सोना, चांदी या फिर तांबा, किस धातु के बने हैं। और ये फनम जो है ये किस साम्राज्य के सिक्कों के आ, मतलब किस साम्राज्य में बहुत ज्यादा प्रचलित थे ये सिक्के। दूसरा क्वेश्चन आते हैं, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत पर पहला मंगोल आक्रमण जलालुद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान हुआ था। दूसरा, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान एक मंगोल आक्रमणकारी दिल्ली तक पहुंचा और शहर को घेर लिया। तीसरा, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने राज्य के उत्तर पश्चिम के कुछ हिस्सों को अस्थायी रूप से मंगोलों के हाथों खो दिया था। तो दोस्तों मैंने आपको दिल्ली सल्तनत में मंगोल आक्रमण पढ़ाए हैं, मंगोल अटैक्स, मंगोल इन्वेजन पढ़ाए हैं। सबसे पहला इन्वेजन का खतरा इल्तुतमिश के समय होता है। अगर हम देखें मंगोल की हिस्ट्री अगर हम देखें तो इल्तुतमिश के समय सबसे बड़ा खतरा आता है चंगेज खां। चंगेज खां, मैंने आपको मंगबर्नी के बारे में बताया था कि किस तरह से वो आता है, इल्तुतमिश से अपनी सहायता मांगने की कोशिश करता है अगेंस्ट मंगोल्स, बट इल्तुतमिश उसको मना कर देता है, डिनाई कर देता है कि मैं हेल्प नहीं करूंगा, क्योंकि मंगोल्स बहुत एक बड़ी ताकत है और इल्तुतमिश की जो सल्तनत थी उस समय वो प्रारंभिक रूप में थी, अभी इतनी स्ट्रांग नहीं हुई थी कि वो मंगोलों से टक्कर ले सके। तो इल्तुतमिश ने उसको मना कर दिया, डिप्लोमेसी खेली, इसको ही कूटनीति बोलते हैं, उसने कूटनीति तरीके से मना कर दिया कि मैं हेल्प नहीं करूंगा और अपने साम्राज्य को बचा लिया। लेकिन जो पहला मंगोल अटैक है वो इंडिया के ऊपर कब होता है? वो होता है इल्तुतमिश के ठीक बाद ही होता है। इल्तुतमिश के बाद रजिया गद्दी बैठती है, उस समय वो भी वही चालाकी करती है जो इल्तुतमिश ने की, तो रजिया के समय में भी कोई मंगोल अटैक नहीं होते। लेकिन मंगोल अटैक रजिया के बाद होता है बहराम शाह के समय। बहराम शाह के समय में मंगोल अटैक होता है पहला 1241 में, और इस मंगोल अटैक का जो लीडर था उसका नाम था तायर। तो कई बार क्वेश्चन में लीडर भी पूछ लेते हैं मंगोल अटैक में कौन था। और ऐसे ही मोहम्मद बिन तुगलक के समय में जो अटैक करता है उसका नाम है तमरा शिरीन, तमरा शिरीन नाम है मंगोल। और इस समय ये जो मोहम्मद बिन तुगलक है ये इसको हरा के भगा देता है, तो तमरा शिरीन हरा के भगा देता है, इसका मतलब कोई क्षेत्र नहीं हारता मोहम्मद बिन तुगलक। तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है और इसीलिए फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो जाता है, क्योंकि पहला अटैक होता है बहराम शाह के समय में तायर के नेतृत्व में। अब ये जो दूसरा स्टेटमेंट है ये एकदम सही है। और सबसे ज्यादा अगर आपसे पूछें तो मंगोल अटैक किसके समय हुए हैं, सबसे ज्यादा मंगोल अटैक होते हैं अलाउद्दीन खिलजी के समय में। उसका रीजन है, उसका रीजन ये है कि जलालुद्दीन खिलजी ने क्योंकि मंगोलों को बताया था दिल्ली में, मंगोलपुरी नाम की जगह आपने सुनी होगी, तो मंगोलपुरी में दिल्ली में बहुत सारे मंगोलों ने इस्लाम ग्रहण करके मंगोल जो है वो दिल्ली के उस क्षेत्र में बस जाते हैं। और क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने जलालुद्दीन खिलजी की धोखे से हत्या की और बहुत सारे मंगोल इस वजह से भी शायद नाराज थे। और दूसरा रीजन <clears throat> कि जलालुद्दीन खिलजी का समय जो था वो शासन शांति प्रिय था और इतनी धन संपदा भी नहीं दिख रही थी, तो अलाउद्दीन खिलजी ने वो दक्षिण भारत से बहुत धन संपदा लूटी, जिसकी वजह से हो सकता है मंगोल आकर्षित हुए और उन्होंने अटैक करने शुरू किए। तो मंगोलों के सबसे ज्यादा अटैक हुए हैं अलाउद्दीन खिलजी के समय में। इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी, केवल दो सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे कुल्हा दरान के नाम से जाना जाता है? तो कुल्हा दरान के नाम से जाना जाता है सैयदों को। और कुल्हा दरान क्यों जाना जाता है? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कुल्हा जो है, कुल्हा ये बोला जाता है टोपी को, सर पे जो टोपी पहनी जाती है उसको कुल्हा बोलते हैं। और कुल्हा दरान मतलब जो नुकीली टोपी पहनते हैं, नुकीली टोपी, नुकीली टोपी पहनने वालों को कुल्हा दरान बोलते हैं। और ये सैयद जो इनके जो समुदाय है, जो आप देखिए इस्लाम में जो समुदाय है सैयद, और इनको बोला गया है कि ये मोहम्मद पैगंबर की जो बेटी फातिमा थे, फातिमा, उनके वंशज हैं, फातिमा के वंशज। तो ये फातिमा के वंशज थे और ऐसा बोला जाता है कि जब तैमूर ने भारत पर अटैक किया तो उन, उसने भी सैयदों को बहुत सुरक्षा प्राप्त कराई थी। हालांकि वो बहुत ज्यादा कत्लेआम पे उतारू था, लेकिन फिर भी उसने सैयदों को इतना नुकसान नहीं पहुंचाया। और आगे चल के फिर सैयद वंश की स्थापना भी देखते हैं हम, वो सब आ, हमने पढ़ा हुआ है सल्तनत काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एक तरफ राज राजा दिए हैं, दूसरी तरफ राजवंश दिए हैं, और ये आपको बताना है कि कितने जो जोड़े हैं वो सही सुमेलित हैं या नहीं। नन्नुक, चंदेल, जयशक्ति, परमार, नागभट द्वितीय, गुर्जर प्रतिहार, भोज, राष्ट्रकूट। तो हमको बताना है कितने सही हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। नन्नुक जो है ये चंदेल वंश का संस्थापक है, फाउंडर है, तो इस तरह से ये तो मैच हो गया, सिंगल वन मिल गया हमको। नेक्स्ट देखते हैं जय शक्ति परमार, नहीं जय शक्ति जो है ये थर्ड शासक है चंदेल वंश का, तो इसको लिख लेते हैं हम थर्ड रूलर ऑफ चंदेलास। चंदेल वंश का थर्ड शासक है, तो ये मैच नहीं होता है। नेक्स्ट आते हैं नागभट द्वितीय, गुर्जर प्रतिहार, यस बिल्कुल है, सही मैच है, तो दो मिल गए। भोज राष्ट्रकूट नहीं, भोज जो है ये अगर आप भोज परमार की बात कर रहे हैं तो परमार भोज हो गया, लेकिन अगर भोज परमार नहीं लिखा है तो जाहिर सी बात है मिहिर भोज की बात कर रहा है, और मिहिर भोज जो है ये गुर्जर प्रतिहार शासक है। तो हमको इस लिस्ट में दो गुर्जर प्रतिहार शासक दिए हुए हैं और दो हमको चंदेल शासक दिए हैं। तो अगर आपने किसी भी दो वंश को अच्छे से पढ़ा हुआ है तो समझ में आ जाएगा। तो इस तरह से जो हमारा आंसर होगा, केवल दो जोड़ी मैच हो रही है, answer number B. Next question, Yoga Vasishtha का फारसी में अनुवाद निजामुद्दीन पानीपति ने किसके शासनकाल में किया था? अकबर, हुमायूं, शाहजहां या फिर औरंगजेब? आंसर इसका दोस्तों है अकबर। अकबर के शासनकाल में किया था। और जो फारसी है, this was the official language of Mughals, ये आधिकारिक लैंग्वेज थी, आधिकारिक भाषा थी मुगल्स की, पर्शियन। वाई? क्योंकि वो अपने आप को ईरान से जोड़ते थे, ईरानी कनेक्शन होने की वजह से पर्शियन भाषा जो है वो उनकी कोर्ट लैंग्वेज थी। और इसमें बहुत सारे जो प्राचीन ग्रंथ थे वो बहुत सारे प्राचीन ग्रंथों को फारसी में अनुवादित किया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। रामानुज की बैठी हुई मुद्रा वाली विश्व की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा का हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री द्वारा हैदराबाद में उद्घाटन किया गया था। यह प्रश्न 2022 का है, इसलिए भी अगर आप जिस समय भी इसको सुन रहे हैं तो ये मत समझिएगा कि हाल ही में मोदी जी ने किया है, तो 2022 का प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन रामानुज की शिक्षाओं को सही ढंग से दर्शाता है? मोक्ष का सर्वोत्तम साधन भक्ति है, वेद शाश्वत, स्वयंभू तथा पूर्णतः प्रमाणिक हैं, तार्किक तर्क सर्वोच्च आनंद के लिए थे, मोक्ष ध्यान के माध्यम से प्राप्त किया जाना था। तो मोक्ष का सर्वोत्तम साधन भक्ति है। क्यों? क्योंकि जो रामानुज रामानुजाचार्य जो हैं ये है भक्ति मार्ग से।
भक्ति मूवमेंट। अगर आप मध्यकाल में भक्ति मूवमेंट पढ़ेंगे तो आपको रामानुजाचार्य का नाम आएगा, साउथ के थे रामानुजाचार्य और भक्ति मार्ग से जुड़े हुए थे और हमेशा मोक्ष के लिए भक्ति की ही ये वकालत करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुर्तगाली लेखक नूनिस के अनुसार विजयनगर साम्राज्य में महिलाएं निम्नलिखित किन क्षेत्रों में विशेषज्ञ थीं? कुश्ती, ज्योतिष, हिसाब किताब, भविष्य कथन। अच्छा, आप देखिए हर एक साल विजयनगर एम्पायर से एक प्रश्न जरूर आता है, तो विजयनगर एम्पायर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है विजयनगर एम्पायर में आने वाले जितने भी आपके विदेशी यात्री हैं, चाहे वो निकोलो कोंती हो, चाहे बारबोसा और डोमिंगो पायस हो जो कि कृष्णदेव राय के समय में आए, या फिर चाहे नूनिज हो, और भी चाहे सीजर फ्रेडरिक हैं, बहुत सारे और भी विदेशी यात्री हैं जिनका हम जिक्र करेंगे, अब्दुल रजाक वगैरह। तो इनके जो विवरण है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब नूनिज का विवरण, नूनिज जो है महिलाओं के बारे में बताता है कि वो कुश्ती में भी बहुत ज़्यादा एकदम इंटेलिजेंट, मतलब कुश्ती में बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं उसको, एफिशिएंट थी, ज्योतिष बहुत अच्छे से पता था उनको, हिसाब किताब करने में, भविष्य कथन के ऊपर बहुत ज़्यादा था। तो ये चारों के चारों जो आंसर हैं ये सही है। लेकिन ये जो नूनिस है ये आता किसके समय में है, और ये खास तौर पे अगर देखें तो एक रशियन ट्रैवलर है, ये है रशियन ट्रैवलर भी नहीं बोलेंगे बल्कि रशियन हॉर्स ट्रेडर है, ये एक घोड़े का व्यापारी था, रशियन हॉर्स ट्रेडर, जो कि आता है विजयनगर साम्राज्य में। और ये केवल ना केवल विजयनगर साम्राज्य के बारे में बताता है बल्कि हमको बहमनी साम्राज्य के बारे में भी बहुत महत्वपूर्ण हमको सूचनाएं देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इल्तुतमिश के शासनकाल के दौरान ही चंगेज खां भगोड़े ख्वारिज्म राजकुमार की खोज में सिंधु तक पहुंचा था। चलिए, ये तो आपको पहले वाले ऑप्शन सही समझ में आ गया, मैंने अगर आपने पिछला क्वेश्चन देखा होगा जिसमें मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है, इसीलिए एक्सप्लेनेशन करना बहुत जरूरी है। अगर मैं पूरा सब कुछ बता दूंगा तो आप क्वेश्चंस बहुत सारे उसी में से निकाल लेंगे। तो ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं, यूपीएससी हो चाहे कोई भी एग्जाम हो, असिस्टेंट प्रोफेसर या फिर नेट का एग्जाम हो, इस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं कि क्वेश्चन के अंदर से ही क्वेश्चन निकले। और अगर आप pyqs पढ़ रहे हैं तो आप उसको पूरे डेप्थ में जाके पढ़िए, डेप्थ में पढ़िए, कोई एक ऑप्शन दिया उसके बारे में पूरा जान लीजिए, चाहे गूगल कर लीजिए, चाहे, हालांकि मैं गूगल पे इतना भरोसा नहीं करता, बट अगर अच्छी किताबें आपके पास है तो उनको देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के दौरान ही तैमूर ने मुल्तान पर कब्जा किया तथा सिंधु नदी को पार किया था। विजयनगर साम्राज्य के देवराय द्वितीय के शासनकाल के दौरान ही वास्को डी गामा केरल के तट पर पहुंचा। अब इतिहास में बहुत ज्यादा डेट्स मैं नहीं बोलूंगा आप याद रखो, लेकिन कुछ ऐसे ईयर हैं जो आपको याद करने चाहिए, जैसे पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई और वास्को डी गामा भारत कब आया। तो वास्को डी गामा भारत आता है चौदह सौ अट्ठानवे में, जबकि देवराय द्वितीय का जो शासनकाल है वो है आपका चौदह सौ बयालीस में खत्म हो जाता है, चौदह सौ बयालीस में फिनिश हो जाता है। तो देवराय द्वितीय के समय में तो ये भारत नहीं आया है तो श्योर है, तो थर्ड को थर्ड वाला ऑप्शन मेरा गलत हो गया, फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है। अब सेकंड वाला देख लेते हैं। तैमूर जो है, तैमूर का जो आक्रमण होता है मोहम्मद बिन तुगलक के समय में होता ही नहीं, क्योंकि तैमूर का आक्रमण जब होता है उस समय तुगलक वंश का एकदम आप ये समझिए कि लास्ट स्टेज होती है, तुगलक वंश की लास्ट स्टेज है जिस समय तैमूर आक्रमण कर रहा है तेरह सौ अट्ठानवे में। तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर अटैक करता है और उस समय शासन कर रहा है नासिरुद्दीन महमूद।
नासिरुद्दीन महमूद शासन कर रहा है, जो कि तुगलक वंश का, परवर्ती तुगलक वंश का शासक है। और मोहम्मद बिन तुगलक के बाद अभी फिरोज शाह तुगलक शासन करेगा, बहुत लंबे समय के लिए शासन करेगा, तो उस समय ये भी नहीं होता, तो सेकंड वाला भी गलत है। तो इसका आंसर हो जाएगा केवल ए, केवल वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत, मध्यकालीन भारत के संदर्भ में आकार के संदर्भ में बढ़ते क्रम से निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? आकार के संदर्भ में बढ़ते हुए क्रम से, तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, बहुत जरूरी है। ये आपको सारे के सारे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट दिए हुए हैं, यानी कि प्रशासनिक इकाइयां दी हुई हैं मध्यकालीन भारत में, जिसमें सरकार है, सूबा है, परगना है। आपको बढ़ते हुए क्रम में चलना है, मतलब हमको क्या करना है, सबसे पहले सबसे छोटा लगाना है। तो सबसे छोटा क्या होगा इसमें, परगना सबसे छोटा है, सबसे पहले आ जाएगा परगना, परगना के बाद आ जाएगा सरकार, क्योंकि सरकार जो है ये एक तरह का डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट बोल सकते हैं आप, कमिश्नरी बोल सकते हैं आप सरकार को। और इसके बाद आएगा सूबा। जो सूबा है वो एक तरह का, अगर हम आधुनिक प्रशासन के हिसाब से देखें तो एक तरह का प्रोविंस है, प्रोविंस बोल सकते हैं आप, स्टेट बोल सकते हैं। तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा option number A. Next question, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से या कौन सा कथन सही है या है? अर्काट की निजामत हैदराबाद राज्य से निकली, मैसूर साम्राज्य विजयनगर साम्राज्य से निकला, देखिए फिर से विजयनगर साम्राज्य आ गया है। रोहिलखंड राज्य का गठन अहमद शाह दुर्रानी के कब्जे वाले क्षेत्रों से हुआ। तो इसमें से हमको बताना है कौन सा कथन सही है। सबसे पहले देखिए आप, आर्कॉट जो है, जिसको हम ऐसे लिखते हैं इंग्लिश में आर्कॉट, ये हैदराबाद से ही निकलता है और ये आपको पता चलेगा जब आप थोड़ा सा आधुनिक इतिहास पढ़ेंगे। मध्यकालीन इतिहास में इतना ज्यादा इसका जिक्र नहीं है, क्योंकि हैदराबाद की स्थापना ही होती है सत्रह सौ चौबीस में। सत्रह सौ चौबीस में हैदराबाद की स्थापना होती है। जब कर्नाटिक युद्ध हम पढ़ते हैं उस समय अर्कॉट का जिक्र आता है। और नेक्स्ट है आपका मैसूर साम्राज्य। मैसूर साम्राज्य सही बात है, विजयनगर साम्राज्य से ही निकलता है। और मैसूर साम्राज्य में कौन है, कौन सी डायनेस्टी है, तो वो है वोडियार डायनेस्टी। वोडियार डायनेस्टी शासन करती है मैसूर में, और यहीं से मैसूर से ही आपके आते हैं हैदर अली, फिर आगे टीपू सुल्तान, और हम देखते हैं फिर किस तरह से अंग्रेजों के साथ एंग्लो सॉरी एंग्लो मैसूर युद्ध होते हैं, चार युद्ध हैं। तो विजयनगर साम्राज्य के बाद से अगर मैसूर में वोडेयार डायनेस्टी बन रही है तो प्रश्न ये उठता है कि विजयनगर साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था। हमने बहुत सारे शासक देखे, देवराय प्रथम देखा, देवराय द्वितीय देखा, कृष्ण देवराय देखा। तो विजयनगर साम्राज्य का अंतिम शासक था श्रीरंग तृतीय। श्रीरंग तृतीय से पहले अगर हम देखें तो श्रीरंग तृतीय से पहले आता है वेंकट, वेंकट तृतीय। तो ये जो है आपके, ये लास्ट जो डायनेस्टी थी अराविडु डायनेस्टी, उसके ही सारे के सारे शासक थे। तो विजयनगर साम्राज्य में जैसा हमें पता है चार डायनेस्टी थी, उन चार में से आखिरी है अराविडु डायनेस्टी। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, one and two.
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के इतिहास में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें। राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय, महेंद्र वर्मन प्रथम के अधीन पल्लव सत्ता की स्थापना, परांतक प्रथम द्वारा चोल शक्ति की स्थापना और पाल वंश की स्थापना गोपाल ने की थी। अब हमको इन सबको लगाना है क्रोनोलॉजी में। तो क्रोनोलॉजी हमको तभी पता चलेगी जब हमको ये पता चले कि किस वंश की स्थापना हुई किस समय। अब प्रतिहारों का उदय बोल रहा है, पहली चीज आपको ये ध्यान में रखनी है, राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय, बाकी तीन की स्थापना है, एक वंश का उदय है, स्थापना नहीं है, ये याद रखना है। प्रतिहारों की स्थापना के बारे में नहीं बोल रहा है, प्रतिहारों के उदय के बारे में बोल रहा है। अब एक एक करके सबका टाइम पीरियड देख लेते हैं। भोज प्रतिहारों का शासन करते हैं 836 से 885 एडी। इसके बाद महेंद्र वर्मन ने हालांकि स्थापना तो नहीं की है, स्थापना करते हैं पल्लवों की सिंह विष्णु। तो आपसे अगर फाउंडर पूछ ले तो सिंह विष्णु लिखना है, लेकिन महेंद्र वर्मन का टाइम पीरियड बोला है जो कि, तो महेंद्र वर्मन का आ जाएगा 600 से 630 एडी। परांतक प्रथम का टाइम पीरियड आता है 885 से 955 एडी। और पाल वंश के गोपाल ने स्थापना की है साढ़े सात सौ एडी में, साढ़े सात सौ से साढ़े सात सौ सत्तर एडी के बीच में इनका टाइम पीरियड आता है। तो इसमें सबसे पहले आ जाएंगे महेंद्र वर्मन यानी कि दो, इसके बाद आ जाएंगे आपके चार, इसके बाद आ जाएंगे एक और इसके बाद तीन, यानी कि option number C. Next question, Bharat के इतिहास के संदर्भ में कुल्यवाप और द्रोणवाप शब्द दर्शाते हैं। भूमि की माप, विभिन्न मौद्रिक मूल्य के सिक्के, शहरी भूमि का वर्गीकरण और धार्मिक अनुष्ठान। इसके ऊपर मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया है, हालांकि इसका सीक्वेंस भी पूछते हैं, कुल्यवाप, द्रोणवाप और इनका और भी और नाम है जिसकी मैंने बताई आपको। भूमि का माप है ये, और भूमि के माप में कितना कितना, कभी आपसे हो सकता है डिसेंडिंग ऑर्डर में पूछ लें, असेंडिंग ऑर्डर में पूछ लें, तो बढ़ते हुए क्रम में लगाना है, घटते हुए क्रम क्रम में लगाना है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यूनिट ऑफ मेजरमेंट में अगर हम देखें तो ये जनरली बात कर रहा है बंगाल के क्षेत्र की, और सबसे पहले आता है अधक। अधक जो कि है करीब करीब तीन बटे आठ से लेके और आधे एकड़ तक, इतने यूनिट को बोलता है अधक। और इसके बाद आता है द्रोण, द्रोणवाप जिसको हम लिखा है हमने, ये आता है आधे एकड़ से लेके लगभग दो एकड़ तक, ये आ जाएगा द्रोणवाप। उसके बाद आ जाएगा कुल्यवाप, कुल्यवाप लगभग आएगा बारह से लेके सोलह एकड़ तक। तो ये यूनिट ऑफ मेजरमेंट हैं ऑफ लैंड, भूमि को मापने के ये सारे के सारे यूनिट थे, और इसलिए इंपॉर्टेंट है, कई बार हो सकता है आपसे असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में पूछ लें। नेक्स्ट आते हैं मुगल भारत के संदर्भ में जागीरदार और जमींदार के बीच क्या अंतर है। जागीरदार न्यायिक और पुलिस कर्तव्यों के बदले में भूमि आवंटन के धारक थे, जबकि जमींदार राजस्व संग्रह के अलावा किसी भी अन्य कर्तव्य को निभाने के दायित्व के बिना राजस्व अधिकारियों के धारक थे।
नेक्स्ट है, जमींदारों को भूमि का आवंटन वंशानुगत था और जमींदारों के राजस्व अधिकार वंशानुगत नहीं थे। आपको बताना है कौन से आंसर हमारे सही हैं। तो पहला जो है, जो दूसरा आपका ऑप्शन है, जागीरदारों को भूमि का आवंटन वंशानुगत था, ये एकदम गलत है। वंशानुगत था ही नहीं। वंशानुगत अगर होता तो जब्ती का नियम ही नहीं आता। आपको पता है जब्ती का नियम ये कहता है कि जब कहीं किसी जागीरदार की, मनसबदार की जब भी मृत्यु होती थी तो उसकी सारी की सारी प्रॉपर्टी स्टेट सीज कर लेता था। State use to seize the property of of mansabdar on his death. अगर सीज करेगा तो इसलिए कर रहा है क्योंकि उसके उत्तराधिकारी को सारी की सारी प्रॉपर्टी नहीं देनी, वंशानुगत अधिकार है ही नहीं। और जो जमींदार थे इसके जरूर आ, कुछ हद तक अधिकार वंशानुगत थे। तो ये हमारा सेकंड स्टेटमेंट है, ये रॉन्ग है। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है जागीरदार न्यायिक और पुलिस कर्तव्यों के बदले में भूमि आवंटन के धारक थे, ये एकदम गलत है क्योंकि ये न्यायिक और पुलिस कर्तव्यों के बदले में नहीं थे, ये अपनी मनसबदारी सेवाओं के बदले में थे। तो इस तरह से दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाते हैं और हमारा आंसर होगा option number D. Next question, Delhi सल्तनत के राजस्व प्रशासन में राजस्व संग्रह के प्रभारी को आमिल के नाम से जाना जाता था। दिल्ली के सुल्तानों की इक्ता व्यवस्था एक प्राचीन स्वदेशी संस्था थी। मीर बख्शी का पद दिल्ली के खिलजी सुल्तानों के शासनकाल के दौरान अस्तित्व में आया। आपको बताना है सही कौन सा है। एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले तीसरा ही देख लेते हैं, मीर बख्शी, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। मीर बख्शी जो है ये है मुगल काल का अधिकारी, ये मुगल ऑफिसर है और इसका काम क्या था ये आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है दिल्ली के सुल्तानों की इक्ता व्यवस्था एक प्राचीन संस्था थी, एकदम गलत है, प्राचीन संस्था नहीं थी, ये दिल्ली के सुल्तान ही इक्ता व्यवस्था लेके आए थे भारत। फर्स्ट क्वेश्चन जो कह रहा है वो एकदम फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। जो राजस्व संग्रह प्रभारी थे उनको आमिल कहा जाता था दिल्ली सल्तनत में। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन बन जाएगा option number A. Next question, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। संत निम्बार्क अकबर के समकालीन थे। संत कबीर शेख अहमद सरहिंदी से बहुत प्रभावित थे। उप, उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो एक एक करके देख लेते हैं। संत निम्बार्क का जन्म होता है ग्यारह सौ पैंसठ, कहाँ पे? मद्रास। मद्रास का एक गांव है जिसका नाम है निम्बापुर, वहां पे इनका जन्म होता है पंद्रह ग्यारह सौ पैंसठ। और अकबर का टाइम पीरियड आपको पता ही है पंद्रह सौ छप्पन है, तो समकालीन तो नहीं है, पहला तो आपका रॉन्ग हो गया। दूसरा, संत कबीर शेख अहमद सरहिंदी से प्रभावित थे, ये भी थोड़ा सा विवादास्पद है क्योंकि शेख अहमद सरहिंदी जो हैं इनका जन्म हुआ है पंद्रह सौ चौंसठ और ये जो है ये जहांगीर के समकालीन हैं। जबकि जो कबीर जो कबीर हैं, कबीर का जन्म होता है जन्म क्या बल्कि टाइम पीरियड ही बोलूंगा मैं, वाराणसी में ये इनका स्थान है 1440 कबीर। तो समकालीन तो नहीं हो सकते, अब समकालीन नहीं तो प्रभावित कैसे होंगे? मतलब कबीर जो है वो पहले हुए हैं और शेख अहमद सरहिंदी बाद में हुए हैं। तो अगर हम ये कहें कि पहले पैदा हुआ व्यक्ति बाद में पैदा हुए वाले व्यक्ति से प्रभावित हो सकता है, तो ये तो सरासर गलत बात है। थोड़ा सा आपको निम्बार्क के बारे में बता देता हूँ। निम्बार्क मतलब निम्बार्काचार्य की बात कर रहे हैं हम, और निम्बार्काचार्य को सुदर्शन चक्र का, यहीं पे लिख देता हूँ नीचे, निम्बार्काचार्य को सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है। और निम्बार्काचार्य ने जो फिलॉसफी दी है, जो दर्शन दिया है, वो दिया है द्वैता द्वैतवाद। तो इसको आप नोट कर सकते हैं, द्वैता द्वैतवाद, ये है किसका? निम्बार्काचार्य का। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस तरह की फिलॉसफी पूछी जाती है। निम्बार्काचार्य की फिलॉसफी हो सकता है पूछ लें आपसे, द्वैता द्वैतवाद किसने दिया, या फिर सुदर्शन चक्र का अवतार कौन था, आ, या फिर जो है आपसे पूछें कि विशिष्ट द्वैतावाद किसने दिया, अद्वैतवाद किसने दिया और द्वैताद्वैतवाद किसने दिया। माधवाचार्य का नाम आ जाएगा, निम्बार्काचार्य का आ जाएगा, रामानुजाचार्य का आ जाएगा। इस तरह से आपको मैच द फॉलोइंग में भी ऑप्शन आ सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मियां तानसेन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तानसेन की उपाधि उन्हें सम्राट अकबर ने दी थी। तानसेन ने हिंदू देवी देवताओं पर ध्रुपद की रच, देवताओं पर ध्रुपद की रचना की। तानसेन ने अपने संरक्षकों पर गीतों की रचना की। तानसेन ने कई रागों का आविष्कार किया। तो तानसेन ग्वालियर घराने से माने जाते हैं और इनका नाम मैं आपको इनके बारे में एक्चुअली पूरा पढ़ा चुका हूँ। ग्वालियर घराने से माने जाते हैं, फतेहपुर सीकरी में जाते हैं और अकबर के दरबार में एक तरह से गायन करते हैं ये तानसेन। इनको अकबर जो है तानसेन की उपाधि नहीं देता। तानसेन इनका असली नाम नहीं है, ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ। रामतनु पांडे इनका नाम था, एक्चुअल नेम रामतनु पांडे। इनको तानसेन की उपाधि अकबर ने नहीं दी, इनको तानसेन की उपाधि किसने दी है? तो जैसा कि मैंने आपको बताया ग्वालियर घराने से थे, तो ग्वालियर के राजा विक्रमजीत ने दी इनको। ग्वालियर के राजा विक्रमजीत ने इनको उपाधि दी है तानसेन की। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने सचित्र पांडुलिपियों से हटकर एल्बम और व्यक्तिगत चित्र पर जोर दिया? बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। जहांगीर, अगर आपको पता हो थोड़ा बहुत कि जहांगीर को जो ड्राइंग्स हैं, जो पेंटिंग्स है, उसका बहुत ज़्यादा ज्ञान था, बहुत उसको रुचि भी थी और इसका एक स्टेटमेंट भी है, इसने तुजुके जहांगीरी में खुद बोला है कि मैं देख के बता सकता हूँ कि अगर किसी चित्र को मैं देखूँ तो मैं ये बता सकता हूँ कि उसके नाक किसने बनाई और उसकी आंख किसने बनाई और उसका जो रूपरेखा है वो किसने बनाई, उसका रेखांकन किसने किया और इसमें रंग किसने भरे। तो इस तरह के इसने स्टेटमेंट दिया है और इसने एक एल्बम रखा जिसको मुरक्का बोला गया है। आपसे टर्म पूछ सकते हैं मुरक्का। मुरक्का जो है ये इसी एल्बम का ही नाम है, मतलब एल्बम को मुरक्का बोलते थे। व्यक्तिगत चित्र बनवाए यानी कि पोर्ट्रेट्स बनवाने शुरू करी। आपको पता है जैसे मैंने आपको पढ़ाया भी था, मुगल पेंटिंग्स पढ़ाई हैं तो उसमें मैंने बताया था कि किस तरह से शाह अब्बास का चित्र बनवाता है, तो पोर्ट्रेट बनने शुरू हो जाती हैं जहांगीर के समय में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने भारत के हीरे और हीरे की खदानों के बारे में विस्तार से चर्चा की है? Francois Bernier, Jean Baptiste Tavernier, Jean de Thevenot और अब्बे बार्थोलेमा कैरे। तो चर्चा वही करेगा हीरो की जो जोहरी होगा, जाहिर सी बात है जेवर और जवाहरातों की बात वही करेगा जो जोहरी होगा। और ट्रेवनियर ने की इसकी चर्चा। ट्रेवनियर कौन है? एक मुगल काल में यात्री आता है, इसने भारत की यात्रा छह बार की, छह बार इसने भारत की यात्रा की और इसने अपने वृतांत लिखे हैं ट्रेवल्स इन इंडिया करके, ट्रेवल्स इन इंडिया। इसी तरह से बर्नियर है, ये भी आता है मुगल काल में, और बर्नियर ने औरंगजेब के द्वारा दारा को किस तरह से प्रताड़ित किया गया है इसका बहुत ज्यादा अच्छे से एक्सप्लेनेशन दिया है कि किस तरह से उसको दिल्ली की सड़कों पे उसको घुमाया, किस तरह से उसकी बेइज्जती करी दारा की। और इसने भी अपने जो वृतांत हैं वो लिखे हैं travels in Mughal India, travels in Mughal India. तो किताबें पूछी जाती हैं कई बार एग्जाम्स में किसने कौन सी लिखी, तो इसलिए महत्वपूर्ण है। और क्योंकि ट्रैवलर्स हमेशा इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी की नजर रहती है, जो फॉरेन ट्रैवलर्स आए उन्होंने इंडिया के बारे में क्या लिखा, मतलब जो फॉरेनर्स थे उन्होंने इंडिया को कैसे देखा, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा काकतीय साम्राज्य का एक बहुत महत्वपूर्ण बंदरगाह था? काकीनाडा, मोटुपल्ली, मछलीपट्टनम और नेल्लूर। तो इसका आंसर है दोस्तों मोटुपल्ली, बहुत ही महत्वपूर्ण था। मसूलीपट्टनम, नेल्लूर ये सब भी थे, लेकिन मछलीपट्टनम और नेल्लूर जो है ये साउथ में पड़ते हैं और काकीनाडा भी साउथ में ही है। अगर आप देखो, अगर आप मैप देखो इंडिया का, तो आपको ये एक्चुअली जो क्वेश्चन है ये हिस्ट्री का कम और ज्योग्राफी का ज्यादा है। अगर आपको पता हो काकतीय वंश ने कहाँ पे शासन किया, तो मैंने आपको दिखाया था मैप में इससे पहले, जो आपका सेंट्रल उड़ीसा से लेके नॉर्दर्न आंध्र प्रदेश तक का काकतीय वंश है। और ये जितने भी बाकी तीनों पोर्ट दिख रहे हैं ये सारे के सारे साउथ इंडिया में पड़ते हैं। मतलब अगर आप काकीनाडा देखो तो थोड़ा सा सदर्न आंध्र प्रदेश में मछलीपट्टनम और नेल्लूर ये सारे के सारे साउथ में पड़ जाते हैं। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा मोटुपल्ली। मध्यकालीन भारत के आर्थिक इतिहास के संदर्भ में अरघटा शब्द का तात्पर्य है बंधुआ मजदूर, सैन्य अधिकारियों को दी गई भूमि अनुदान, भूमि की सिंचाई में प्रयुक्त जलचक्र, बंजर भूमि को कृषि भूमि में परिवर्तित करना। तो अरघट अरहट जो है ये है भूमि में सिंचाई प्रयुक्त जलचक्र। आपने पर्शियन व्हील सुना होगा, पर्शियन व्हील, इसका उल्लेख बाबर ने अपने बाबरनामा में भी किया है। और ये जो है मैं आपको एक इससे पहले जब मैंने कुछ पढ़ाया था कहीं, शायद आई थिंक मौर्य एम्पायर जब मैंने पढ़ाया था या उसके बाद गुप्ता एम्पायर कहीं पढ़ाया था, तो उसमें मैंने इसको पिक्चर के साथ दिखाया है कि किस तरह से कुएं में एक व्हील लगाते थे और उसके व्हील के आउटर रिंग में बाल्टियां रखी जाती थी। उस व्हील को आगे जाके एक गियर रॉड से कनेक्ट करा जाता था और उस गियर रॉड को कनेक्ट करके बैल लगा दिया जाता था और बैल उसको उसके खंबे के चारों तरफ घूमता था, जिससे वो व्हील भी रोटेट होता था और पानी निकल के बाहर आता था, नालियों के सहारे फिर वो खेतों में चला जाया करता था। तो ये पूरा अरघट की संरचना है। अब बंधुआ मजदूर को क्या कहते हैं? बंधुआ मजदूर को बोला जाता था बेगार, बेगार या आप बोलो विष्टि, विष्टि बोलते थे, बेगार विष्टि। तो ये टर्मिनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार टर्म्स आ जाते हैं सीधे सीधे एग्जाम में। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में इतिहास, राजवंशी इतिहास और महाकाव्यों को याद करना निम्नलिखित में से किसका पेशा था? तो ये निम्नलिखित में से पेशा था मागध का। और ये श्रमण दिया है, श्रमण क्या है? श्रमण ये वो लोग हैं जो जैनिज्म और बुद्धिज्म को फॉलो करते हैं। जैनिज्म और बुद्धिज्म को जो फॉलो करते थे उनको श्रमण बोला जाता था। आपको पता होगा श्रमण धर्म बोलते हैं, श्रमण धर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर के शासक कृष्णदेव की कराधान प्रणाली के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फिर से विजयनगर एम्पायर आ गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी के अगर आप देखें पैटर्न क्वेश्चन के, तो विजयनगर एम्पायर के ऊपर क्वेश्चन आने ही आने कहीं ना कहीं से। भूमि पर कर की दर भूमि की गुणवत्ता के आधार पर तय की गई थी। कृष्णदेव राय की बात कर रहे हैं यहाँ पे, कृष्णदेव राय के बारे में मैंने शुरुआत में ही बात की थी। तो इसने लैंड सर्वे करवाया था कृष्णदेव राय ने, लैंड सर्वे, भूमि सर्वेक्षण करवाता है। और भूमि सर्वेक्षण इससे पहले अगर आप देखो तो हम सिकंदर लोधी के समय में भी देखते हैं, और अगर हम बाद के काल में देखें तो शेरशाह सूरी है जो भूमि सर्वेक्षण करवाता है। फिर आगे चल के और सॉरी आगे चल के अकबर के काल में देखते हैं। तो भूमि पर जो दर तय की गई थी वो भूमि की गुणवत्ता के आधार पर की गई थी, एकदम सही बात है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है, कार्यशालाओं में निजी मालिकों को उद्योग कर का भुगतान करना पड़ता था, एकदम सही बात है। यहाँ पे जो प्रोफेशनल टैक्स की बात कर रहे हैं, प्रोफेशनल टैक्स की बात करें तो प्रोफेशनल टैक्स था उस समय, तो दोनों के दोनों सही हैं, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा आंसर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय इतिहास के मध्यकाल में बंजारे आमतौर पर क्या थे? कृषक थे, योद्धा थे, बुनकर थे या व्यापारी थे? तो बंजारे जो थे व्यापारी थे, नोमैडिक लाइफ जीते थे, नोमैडिक लाइफ जीते थे मतलब यहाँ से कुछ लेके आए और मान लीजिए आपके दिल्ली में पहुंचे, दिल्ली में रुके, वहां पे उन्होंने व्यापार किया, जो वहां से चीज लेके आए थे वो यहाँ पे उन्होंने उसको बेचा, और यहाँ से उसी बेचने की वजह से कुछ चीजें खरीदी और जाके वापस कहीं और बेचा। तो ये जो बंजारे थे ये एक जगह रुकते नहीं थे, ये घुमंकड़ जाति कहलाती है, घुमंटू जाति कहलाती है। तो एक जगह रुकते नहीं थे स्थायी तौर पे, अस्थायी रूप से आते थे, यहाँ से कुछ खरीदा और वहां पे कुछ बेचा, वो काम किसका है? व्यापारी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यकालीन भारतीय राज्य एक तरफ दिए हैं, वर्तमान क्षेत्र दूसरी तरफ दिया हुआ है, और आपको बताना है इसमें से कौन सा युग्म सुमेलित है। चंपक, दुर्गारा, कुलुता। तो ये जो चंपक है ये पड़ता है चंबा के क्षेत्र में, तो ये मध्य भारत नहीं है। दुर्गरा जो है ये सही मैच है, जम्मू में है, एकदम सही है। कुलुता जो है ये आपका है कुल्लू, कुल्लू मनाली वाला, हिमाचल प्रदेश वाला, तो मालाबार आपका पड़ता है साउथ में और ये कुल्लू हो गया आपका नॉर्थ में, तो ये भी नहीं है। अब मध्य भारत को बोलते थे मालवा, ये महत्वपूर्ण है, मध्य भारत को मालवा बोलते थे। इसी तरह से अगर आप देखें तो असम, असम का पुराना नाम था कामरूप, कामरूप है इसका पुराना नाम असम का। उड़ीसा का उत्कल मिल जाता है हमको, तो उड़ीसा का मिल गया उत्कल। अब आते हैं इसी क्वेश्चन पे, तो इसमें से केवल एक ही मैच है, केवल दो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित पर विचार करें। बाबर के भारत आगमन से उपमहाद्वीप में बारूद का आगमन हुआ, क्षेत्र की वास्तुकला में मेहराब और गुम्बद का परिचय हुआ, क्षेत्र में तैमूर राजवंश की स्थापना हुई। इनमें से कौन सा सही है? तो उपमहाद्वीप में बारूद का आगमन तो नहीं होता है। हाँ, ये जरूर है कि बाबर ने बारूद का बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया, उसने जो उज़्बेकों से जो कलाएं सीखी थी और उसने कैनन्स का यूज जरूर किया है, कैनन्स और गन जरूर लेके आता है, बट बारूद का इस्तेमाल इससे पहले भी मिलता है हम, हम लोगों को। और बारूद का प्रयोग हम देखते हैं जब बहमनी और विजयनगर एम्पायर में जब वॉर होते हैं, बहमनी और विजयनगर में जब वॉर होते हैं तब हम देखते हैं बारूद का प्रयोग किया गया है। तो पहला स्टेटमेंट रॉन्ग है। सेकंड देखते हैं, क्षेत्र की वास्तुकला में मेहराब और गुम्बद का परिचय, ये भी नहीं, क्यों? क्योंकि ये मेहराब और गुम्बद तो इससे पहले दिल्ली सल्तनत के समय में भी आ चुके थे। दिल्ली सल्तनत में बहुत सारी इमारतें बनी हैं जिसमें मेहराब है, जिसमें गुम्बद है। जैसे आप देखो फिरोज शाह तुगलक का जो मकबरा है, सॉरी गयासुद्दीन तुगलक का जो मकबरा है उसमें भी गुम्बद मिल जाती है आपको। सिकंदर लोदी का मकबरा है उसमें गुम्बद मिल जाती है आपको। और मेहराब तो बहुत सारे इमारतें हैं, चाहे आप एलाई दरवाजा देख लो, एलाई दरवाजे में आपको मेहराबें दिख जाएंगी, गुम्बद भी दिख जाएगी एलाई दरवाजा में। तो सल्तनत काल में हमको वास्तुकला में दिख जाती है मेहराब और गुम्बद, तो बाबर के आने से नहीं होता। तो सेकंड भी रॉन्ग है। हाँ, तैमूर राजवंश की स्थापना जरूर होती है, क्योंकि जो बाबर है ये अपने आ, अगर हम इसको देखें पैतृक इसका वो देखें तो एक तरफ से तैमूर और दूसरी तरफ से चंगेज खान, चंगेज खान और तैमूर के राजवंश से ही निकल के बाबर आ रहा है, तो तैमूर राजवंश की स्थापना जरूर होती है। हालांकि तैमूर ने जो मैंने आपको बताया था पहले भी आक्रमण किया था तेरह सौ अट्ठानवे में, लेकिन लूट के चला जाता है और यहाँ पे कोई राजवंश की स्थापना नहीं होती, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से सामंती व्यवस्था का आवश्यक तत्व है? एक बहुत मजबूत केंद्रीकृत राजनीति प्राधिकरण और एक बहुत कमजोर प्रांतीय या स्थानीय राजनीति प्राधिकरण। भूमि पर नियंत्रण और कब्जे पर आधारित प्रशासनिक ढांचे का उदय, सामंती प्रभु और उसके अधिपति के बीच प्रभु जागीरदार संबंध का निर्माण। तो हमको बताना है इसमें से कौन सा सही है, आंसर देना है कोड में। तो एक क्वेश्चन आया है फ्यूडलिज्म से निकल के, फ्यूडलिज्म यानी कि सामंतवाद से निकल के आया क्वेश्चन। और फ्यूडलिज्म की मांग यही है कि जो सेंटर है, जो स्टेट का जो सेंटर है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग ना हो। अगर बहुत ज्यादा स्ट्रांग होगा सेंटर तो उसमें फ्यूडलिज्म पनपेगा नहीं। तो आपका जो केंद्रीकृत राजनीति प्राधिकरण है ये मजबूत ना हो, ये इसकी मांग है। तो पहला तो ये गलत हो जाता है। भूमि पर नियंत्रण और कब्जे पर आधारित प्रशासनिक ढांचे का उदय, ये सही है।
सामंती प्रभु और उसके अधिपति के बीच प्रभु जागीरदार का संबंध, ये भी सही है। क्यों? क्योंकि जागीरें दी जा रही हैं और जागीरें देके वहां पे सामंत की तरह से उसको रखा जा रहा है। जैसा कि हम सामंती व्यवस्था देखते हैं पूर्व मध्यकालीन भारत में, जब पूर्व मध्यकालीन भारत की अगर हम बात करें तो राजपूत काल की मोटे मोटे तौर पर बात की जाती है, तो उस समय प्रभु और जागीरदार का संबंध का निर्माण होता है और इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा option number B. Next question, निम्नलिखित में से किसने कृष्णा नदी की एक सहायक नदी के दक्षिणी तट पर एक नया शहर बसाया और अपने नए राज्य पर शासन करने का बीड़ा एक ऐसे देवता के प्रतिनिधि के रूप में उठाया जिसके बारे में माना जाता है कि कृष्णा नदी के दक्षिण की सारी भूमि उसी की है? तो आपको नाम बताना है कौन है। अब ये क्वेश्चन मैं बोलूं तो फिर से विजयनगर साम्राज्य से ही है, क्योंकि हरिहर प्रथम की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, और कृष्णा नदी के नीचे यानी कि हम बात कर रहे हैं तुंगभद्रा नदी। और इससे पहले मैंने आपको बताया था कि जो विजयनगर साम्राज्य के जितने भी शासक थे वो विरूपाक्ष विरूपाक्ष को मानते हैं, विरूपाक्ष की पूजा करते हैं और उन्हीं के प्रतिनिधि के रूप में एक तरह शासन कर रहे हैं। मतलब उनका कहना यह है कि भाई शासक तो हम नहीं है, शासक कौन है? तो शासक विरूपाक्ष देव हैं, हम क्या हैं? हम उनके सामंत हैं, हम उनके प्रतिनिधि हैं। तो जितने भी विजयनगर साम्राज्य के शासक थे वो विरूपाक्ष के प्रतिनिधि के रूप में शासन करते हैं। और ऐसा माना गया कि विरूपाक्ष जो है, ये शिव का जो फॉर्म है, इनकी ही सारी भूमि है जितनी भी कृष्णा नदी के दक्षिण में पड़ती है। फिर वही पंपा नदी की बात है और गॉडेस पंपा, तो ये सब मैं बातें दोहराऊंगा नहीं। और इससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर प्रथम ने की है। हरिहर एंड बुक्का राय दो भाइयों के नाम आते हैं, हालांकि भाई दो नहीं, भाई पांच हैं। संगम इनके जो पिता हैं उन्हीं के नाम पे इस वंश की स्थापना होती है। संगम ब्रदर्स बोला जाता है इनको, संगम भाई बोला जाता है। संगम के जो बेटे हैं ये एक एक करके शासन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इबादत खाना फतेहपुर सीकरी में था, क्या था आपको ये बताना है। शाही परिवार के उपयोग के लिए एक मस्जिद थी, क्या अकबर का ये निजी प्रार्थना कक्ष था, क्या ये वह हॉल था जिसमें अकबर विभिन्न धर्मों के विद्वानों के साथ विचार विमर्श करता था, या वह कमरा जिसमें विभिन्न धर्मों के कुलीन लोग धार्मिक मामलों पर चर्चा करने के लिए एकत्र होते थे? तो इबादत खाना क्या था आपको ये बताना है। सबसे पहले तो ये मस्जिद नहीं थी और इबादत खाना का निर्माण होता है, सॉरी पंद्रह सौ पचहत्तर इबादत खाना का निर्माण होता है, फतेहपुर सीकरी का निर्माण उससे पहले होता है। अब ये निजी कक्ष भी नहीं था, प्रार्थना कक्ष भी नहीं था, तो अब बच जाते हैं हमारे पास ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी। तो इसमें कंफ्यूजन हो सकता है सी और डी में, लेकिन मैं कंफ्यूजन यहीं दूर कर देता हूं। यहाँ पे विभिन्न धर्मों के लोग जरूर आते थे, लेकिन कुलीन लोग आए ऐसा जरूरी नहीं था। कुलीन लोग आए ऐसा कोई भी बाध्यता नहीं थी कि कुलीन लोग आएंगे और धार्मिक मामलों पर चर्चा करेंगे। तो इस तरह से ये एक ऐसा हॉल था जिसमें अकबर जो है ये विभिन्न धर्मों के विद्वानों के साथ विचार विमर्श करता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यकालीन भारत में महात्तरा और पटकिला पदनामों का प्रयोग किसके लिए किया गया है? सैन्य अधिकारी, ग्राम प्रधान, वैदिक अनुष्ठानों के विशेषज्ञ या शिल्प संघों के प्रमुख। तो इसका प्रयोग किया जाता था ग्राम के प्रधान के लिए। और अगर महात्तरा की बात करें तो इसका शाब्दिक अर्थ है कोई महान व्यक्ति, तो महान व्यक्ति को ही ग्राम का प्रधान बनाएंगे, महान आदमी या महान व्यक्ति आप कुछ भी बोल सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित भक्ति संतों पर विचार करें, दादू दयाल, गुरु नानक और त्यागराज। जब लोधी वंश का पतन हुआ और बाबर ने सत्ता संभाली, तब उपरोक्त में से कौन उपदेश दे रहा था? तो हम बात कर रहे हैं किसकी? फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत की। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत 1526, जब इब्राहिम लोधी और बाबर का युद्ध होता है, उस समय कौन अपने उपदेश दे रहा था? इसका मतलब उस समय कौन जीवित था, हम उसकी बात कर रहे हैं। सीधा सीधा सा क्वेश्चन है ये। तो एक एक करके इनका टाइम पीरियड देख लेते हैं। सबसे पहले दादू दयाल का जन्म होता है 1544, तो ये तो हो नहीं सकते। गुरु नानक का जन्म है 1469 और इनकी मृत्यु है 1539, ये हो सकते हैं। त्यागराज का जन्म होता है 1767, तो ये तो बिल्कुल नहीं हो सकते। तो इस तरह से ऑप्शन हमारा बनेगा खाली ऑप्शन नंबर टू। आपको यहाँ पे महत्वपूर्ण क्या याद रखना है जिस समय आप इस प्रश्न को पढ़ रहे हैं कि बाबर ने जिस समय सत्ता संभाली उस समय की बात कर रहा है, तो आपको सीधे सीधे डेट याद आ जानी चाहिए कि पानीपत की लड़ाई हुई है 1526, उस समय की बात कर रहा है। तो 1526 के दौरान कौन हो सकता है? जो 1544 में पैदा हुए हैं वो तो हो नहीं सकते, और जो उसके बाद हुए हैं, बहुत बाद हुए हैं, वो भी नहीं हो सकते। तो बचा कौन? गुरु नानक। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये अंतिम क्वेश्चन है आज का, 2012 का प्रश्न है और इसके आगे हम प्रश्न नहीं करेंगे अभी। यूपीएससी का ये पूछा हुआ सवाल है। मध्यकालीन भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में सूफी रहस्यवादियों को निम्नलिखित में से किस प्रथा का पालन करने के लिए जाना जाता था? पहला, ध्यान और सांस पर नियंत्रण। दूसरा, एकांत स्थान पर कठोर तपश्चर्या। तीसरा, अपने श्रोताओं में परमानंद की स्थिति पैदा करने के लिए पवित्र गीतों का पाठ। तो ध्यान और सांस के ऊपर नियंत्रण, ये योग से लिया है इन्होंने, योग साधना से लिया है ध्यान और सांस पे नियंत्रण। और कई बार पूछा भी जाता है कि ये जो सूफिज्म में ये जो फिलॉसफी है, ये जो तरीका है उनका मेडिटेशन करने का, वो कहाँ से लिया है? तो वो योग से लिया है। एकांत स्थान पर कठोर तपस्या, ये भी सही है। अपने श्रोताओं में परमानंद की स्थिति पैदा करने के लिए पवित्र गीतों का पाठ, ये भी सही है। इसको समा बोला जाता था, समा। तो ये तीनों के तीनों सही हैं। ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये मेरा आज का लेक्चर था, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।